आज की रेसिपी है चिकन भुना मसाला बिहारी स्टाइल। एक के जी चिकन में एक बड़े चम्मच हल्दी, चौथाई चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच मिर्च, एक चम्मच लहसुन, आधा चम्मच अदरक और एक चम्मच नमक मिला करके इसे एक घंटे तक ऐसे ही छोड़ देंगे। अगर आप बेहतरीन टेस्ट चाहते हैं तो आप इसे रात भर फ्रिज में भी रख सकते हैं। अब एक बर्तन में तीन चम्मच सरसों तेल डालेंगे। इसे गरम करके एक छोटा चम्मच जीरा, तेज़पत्ता और कुछ खड़े गरम मसाले जैसे कि बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग डालेंगे। उसके बाद सात से आठ प्याज को डाल करके पाँच छः मिनट तक मध्यम आंच पर पका लेंगे ताकि प्याज थोड़े गल जाए। अब एक छोटा चम्मच मिर्च, लहसुन, तीन चार टमाटर डालेंगे खट्टे वाले और एक चम्मच हल्दी, तीन चम्मच धनिया डालेंगे और एक छोटा चम्मच चिकन मसाला, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च और एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे और इसे करीब तीन से चार मिनट तक मध्यम आंच पर भून लेंगे। आप चाहें तो थोड़ा पानी भी डाल सकते हैं जिससे मसाले जले नहीं। मसालों को भूनने के लिए तेज़ आंच का उपयोग ना करें। अब जो हमने चिकन मैरिनेट किया था वो डालेंगे और मध्यम आंच पर इसे 10 मिनट तक भून लेंगे, जिससे कि चिकन बहुत ही जल्दी पक जाएगा और बहुत जूसी लगेगा। जब भूनते भूनते करीब 10-12 मिनट हो जाएगा तो फिर हम आंच को कम कर देंगे और 15 मिनट तक इसे लो फ्लेम पर कुक करेंगे। बीच बीच में आप चाहें तो एक दो बार इसे चला सकते हैं ताकि चिकन जो है तले में लगे नहीं। अभी यह चिकन पूरी तरीके से पक गया है। अगर चिकन ना पका हो तो इसे थोड़ी देर और पका लें। अब हम इसका टेस्ट को बहुत ज़्यादा बढ़ाने के लिए धनिया पत्ती डालेंगे और मिक्स करके दो मिनट तक और इसे पका लेंगे, जिससे जो धनिया पत्ती का टेस्ट है वो इसमें आ जाए। आप चाहें तो यहाँ पर इसमें गरम मसाला भी डाल सकते हैं। अब चिकन पूरी तरीके से पक गया है। अब हम इसमें बिहारी तड़का लगाएंगे। इसके लिए एक बड़े चम्मच घी में एक छोटा चम्मच जीरा, दो तीन मिर्च को डाल करके थोड़ा जला लें और फिर इसमें डाल करके मिक्स कर लें और ढक्कन से ढक के पाँच मिनट तक इसे ऐसे ही छोड़ दें और उसके बाद गर्मा गर्म सर्व करें। अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आती है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। Thank you.